बॉलिवुट की कॉंटुवर्सी कुईन कहे जाने वाली कंगना रुनौत का लेटेस्ट विडियो इस टाइम पर काफी चर्चाओं में बना हुआ है। हुई उस CSF जवान से तो उन्होंने ना आओ देखना ताओ और कंगना को सब के सामने जोरदार ठपड़ जड़ दिया। चंडीगर से दिली के लिए फ्लाइट लेने वाली थी कंगना रुनौत और यहां सिक्योरिटी चेक के दौरान CSF की महिला जवान से कंगना रुनौत की बहस हो गई और उसी टाइम पर कुलविंदर कौर ने कंगना रुनौत को चांटा मारा। मौकी के विडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हुए और आक्ट्रोस को लेकर लोगों ने तमाम तरह की रियाक्शन देने शुरू कर दिये। अब इसे बीच बॉलिवुट के जाने माने सिंगर मीका सिंग ने इस पूरे इंसिडेंट पर अपना रियाक्शन दिया है। इस पूरे मामले के होने के बाद कंगना रुनौत ने ये विडियो भी अपने सोशल मीडिया पर शेयर किया। उन्होंने बताया किसान आंदोलन के दौरान उनकी कही बातों के चलते महिला जवान ने उन पर हाथ उठाया। आक्ट्रोस ने इस बात की कड़ी निंदा भी की वहीं। हमने एक पंचाबी और सी कॉमिनेटी के तौर पर दुनिया भर में सेव और रक्षा से पहचान बनाई। एरपॉर्ट पर कंगना के साथ जो कुछ हुआ वो सुनकर दुख होता है। CSF Constable एरपॉर्ट पर अपनी ड्यूटी पर थी और उनका करतव्वे बनता था कि वो अपने आसपास के लोगों की सुरक्षा पर ध्यान दे। ये दुखी करने वाली बात है कि उन्होंने किसी दूसरी सिचुवेशन के अपने परस्नल गुस्से के चलते एक यातरी पर हमला करना ठीक समझा। उन्हें अपना गुस्सा एरपॉर्ट से बाहर सिविल ड्रेस में दिखाना चाहिए था। अपनी भावनाओं को व्यक्त करने का ये तरीका बिल्कुल भी ठीक नहीं था। उनकी इस हरकत का सरदूसरी पंजाबी महिलाओ पर पड़ेगा और उन्हें उनकी नौकरी से सस्पेंट कर दिया जाएगा क्योंकि एक शक्स ने गल्ती की और पूरी कॉमिनिटी इस बात को भुकतेगी। अब मीका सिंग जिस तरीके से कंगना रुनौत के इस पूरे मामले पर रियाक्शन देते नजर आए हैं। आपकी नजर में क्या मीका सिंग ने बिल्कु ठीक कहा जो भी आपकी राय है जल्दी से हमारी कॉमेंट सेक्शन में आकर बताएं। अगर आपने फिल्मी बीट को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजे आप हमारा ये विडियो फेस्बुक पेश पर देख रहे हैं तो उससे भी लाइक कीजे बॉलिवुद जो टीवी से जुड़ी तमाम खबरों के लिए आप देखते रहे हैं फिल्मी बीट